विवर्स कैसे हैं आप सब लोग मैं उमीद करती हूं आप सब लोग ठीक होंगे तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी लेसन के अचार की रेस्पी नहीं आपको इसको धूब में रखना परेगा और नहीं दिनों तक इंतजार करना परेगा आप इसे मृंटों में को भी बहुत शोग से इसको खाएंगे तो चलें फिर वीडियो को स्किप किये बना आपने पूरा देखना है तो रेस्पी को स्टार्ट करते हैं बिस्मिल्ला रख्मान रहीम यहां पर मैंने देशी लेसन लिया है एक कटोरी इसे दो कर अच्छे तरह से हमने साफ कर लिया ह और जो यह जर्वला हिस्सा होता है इसको भी आप देख सकते हैं हमने अच्छे तरीके से निकाल लिया है जी विवस यहां हमने थोड़ी सी सबस मेचे लिए हैं इनको भी हमने दो के अच्छे तरीके से फुश कर लिया है अब हम सबस मेचों को दो हिस्सों में काट लेंगे जी विवस आप चाहें तो इसको चार हिस्सों में भी काट सकते हैं लेकिन हम सिर्फ इसको दो हिस्सों में काट के इसी तरह करके सारी रखते जाएंगे इस तरह देखने में ये बहुत ज़्यादा खुबसुरत लगेंगी ये टोटल हमने लिए हैं 15 अदत के करीब हम खास मसाला इसके लिए रेडी कर लेते हैं इस प्रेइपान में हम डालेंगे मेती दाना एक खाने का चमचा दो खाने के चमचे हम डालेंगे साबत खुश्क धनिया ये बहुत अच्छा लगता है वन टेबल स्पून के करीब हम इसके दे डालेंगे गाई दाना सौफ इसके अंदर हम शामिल करेंगे 1.5 तेबल के करीब अब फ्लेम को हम ओन कर देंगे और दो से तीन मिंट के लिए इसको हम रोस्ट करेंगे हलका सा भूनेंगे छलकी आंच पर हम इसको रोस्ट करेंगे जब तक इसके अंदर जो हाई हलकी हलकी सी खुश्बू आनी स्टार्ट ना हुजे। यह मसाले हैं जो हमने ड्रायर रोस्ट करने हैं और भी जाएंगे इसमें उने हमने रोस्ट के लिए हम इसको रोस्ट करेंगे। इस तमाम मसाले हमारे जो है वो अच्छे प्रीके से भून गई है अब फ्लीन को हम ओफ कर देंगे और इससे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे इसके बाद हम इसे एक मसाले में डबी में डाल कर इसको दरदरा सा कूट लेंगे जी विवर्स अब हम क्राई के अंदर जो है वो आदा कप के क्रीप सरसो का ओल डालेंगे और इसको हम गरम होने के लिए रख देंगे जी विवर्स सरसो का ओल में गरम हो गया है अब हम इसके अंदर लेसन डाल देंगे और इसको हलकी आज पर हम फ्राय करेंगे यानि कि हम इसको लिखा सा पकाएंगे आईल के अंदर हमने बगाना एक मिंट के लिए हम लैसन को पकाएंगे जी विए लैसन अमारा गरम वह गया हुआ अन्दर हम सबसमीचे रिएट करेंगे और श..बड्य के लिए फकारू राइल में और जू के अ्टेंकि न्हें रilly मैंग डिश्ञाओं को भी किम फासा विफन रूस्ट कर लेंगे तो में इस को भी पकाना है最近 मतष्ञाओं करें सिरहरो तो 00 t बस क्रेंची बंग साव होना चाहिए तभी अचार अच्छा लगता है जो मसाला बनाया था वह हमने शामील कर दिया है अब इसके अंदर और मसाले एड़ करेंगे हम इसके अंदर डालेंगे वन टेबल स्पौन के कृव नमक करतेंगे लैसं के अंदर और साथ यहं के और फूती हूई लाल मेंचे आद करेंगे आता चामच के करीब हम इसके अंतर हल्दी डालतेंगे और इसे भी कर लेंगे लैसके साथ पिस चीजों को हमने अच्छे त्रीक्षिस कर लिया रहा है अब हम आखे मेर डालेंगे इसके अंदर आदी चमच के प्रीब कलवन जी को हमेश्ग हमने एड में ही लाना है वरना इसे अचार का क्लर जो है वो तब्दील हो जाता है भी से भी एक मिंट के लिए रोस्ट कर लेंगे किलवंजी को अब हम आखिर में इसके अंदर डालेंगे सफैद सिर्का थी टेबल स्पून के क्रीब और इसे डालके 10 सेकंड के लिए हम इसके अंदर इसको पका लेंगे 12 के लिए हमने इसको पका लिया हम इसकी फ्लेब ऐसके एक लेंगे यह देखिए जड़ सा अचार बन कर तियार हो गया है अब हम इससे फंडा कर लेंगे हमारा अच्छा जो है वो ठटा हो गया गया है अब हम इसे किसी भी एट जार में डाल कर रख लेंगे वीडियो को देख लिया है पूरा तो चैनल को लाइक कर दीजिगा और चैनल पर नहीं है तो सब्क्राइब्स भी कर दें और नीचे प्यारा सा कॉमेंट भी जूर कर दीज हैノीज किसा कॉमें किसा क्प्राइब्स ग्डिज में डाल सकत दीजिजा और पर दीजिसी कर चैनी कर दो क्चार जीज़िशने, जीज़िए रिलएगा है तो सब्स्क्राउब्स नहीं कर दीज़िया झाउख छिजिजब्स यिज़िए autor में बंस्तों टृम्सिजिज़ प्